श्री गनेशा या नमाहा नमस्कार दोस्तो दोस्तो ये राशी फल चंद्रा राशी पर आधारित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चढ़ाव आते है वो चंद्रमा की स्थिती ले कर आती है इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज के जिवन को ब परिणाम ला रहे है दोस्तो इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में पराक्रम स्थान से गोचर करेंगे यानि चंद्रमा थर्ड हाउस में रहेंगे जो आपके पराक्रम में बडुतरी करने वाला है जी हाँ इस समय में आप स्वस्तर होगे और मस्तर होगे बिमारियों से चोटी चोटी यात्राईं से करते हैं यानि उन्हें व्यापार करने के लिए चोटी चोटी यात्राई करनी पड़ती हैं इस समय में यात्राई होने के योग बन रहे हैं खास करके चोटी यात्राई आपको लापकारी सिद्ध होगी दोस्तो इस दिन भाग्य का साथ भी आपक रहेगा चंद्रमा इस दिन नवम भाव को देख रहे है चंद्रमा की नवम भाव पर दुरुष्टी होने से दिन आप के लिए भाग्यशाली रहने वाला है लेकिन चंद्रमा पराक्रम छेतर में गोचर कर रहे है उस वजबे से आपको लगन से काम करना पढ़े गा और मेहीन इस समय में आप धार्मिक रुत्ति के नजर आओगे, धर्म कर्म के काम में आपकी रुची बढ़ेगी, आपके घर में भी कोई धार्मिक कार्य संपन होने की संभावना है, अगर आप विदेश जाना चाहते हैं, विदेश जाने का सोच रहे हैं, तो ये समय आपके लिए शु समाप्त हो जाएगी, और आपके रिष्टे और अच्छे वनेंगे, एक दूसरे के प्रती प्यार बढ़ेगा, भाई बहन एक दूसरे को सपोर्ट करते हुए नजर आएगे, एक दूसरे के प्रती प्यार बढ़ेगा, अगर कोई पुरानी अन्बन थी, तो वो समाप्त हो अगर students की बात करते हैं, विद्यारतियों की बात करते हैं, तो इस समय में students को इस दिन खास ध्यान रखना होगा इस समय में आप भाग्य के भरोसे बिलकुल भी ना बैठे, जी हाँ भाग्य के भरोसे बैठने से कुछ नहीं मिलने वाला इस समय में स्टूडन्स जितना अधिक परिश्रम करेंगे उतने अच्छे रिजल्ट्स ला पाएगे जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा स्टूडन्स के लिए समय वैसे वैसे अच्छा होता जाएगा स्टूडन्स को इस समय में कोई बड़ा परिवर्तन नहीं करना चाहिए जिस तरह से सारी चीजे चल रही है उसी तरह से चले तो ज्यादा अच्छा रहेगा अगर personal life की बात करते हैं love life की बात करते हैं तो ये समय love life के लिए भी बेहतरीन हैं गूमने फिरने के लिए life को enjoy करने के लिए समय का अच्छा उपयोग करें इस समय में नए रिष्टे बन सकते हैं और पहले से बने हुए रिष्टे और मजबुत बनेंगे जो लोग अविवाह अच्छे रिष्टे आने की इस समय में समभावना रहेगी समय का अच्छा उपयोग जरूर करें इस दिन हरे रंग का इस्तिमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और पांच अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परियनाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छे रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे नमस्कार दोस्तों व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीज़े नजर नहीं आती, वह चीज़े हमारे चारो तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है, परन्तु हम उसको नहीं देख पाते, इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है, जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता ह है, जिसकी वज़े से हमें भारे नुकसान उठाना पड़ता है, हम पूरी तरह से कंगाल हो सकते हैं, दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है, कहीं से भी बाहर से आते हैं, कहीं भी जूते चपल फेक देते हैं, कहीं पर भी उतार देते हैं, कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते हैं, दोस्तो ध्यान रखे, जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे, और उनको उनकी जगए पर रखे, उनके लिए एक स्थान बनाए, उस स्थान पर रखे, अगर कोई व्यवस्था उनके ल इनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी साथ ही दोस्तों एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के च्छत के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के च्छत के उपर रख देते हैं ऐसा करते गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इस वज़े से घर के च्छत को पूरी तरे से साप रखें क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जा गर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल जीजे, वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है, आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है, तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है, इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है, इन चीजों से आपके गर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चिड़शेडा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नह अचरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्यो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं तरक्की ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाएं इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें ध थान्यवाद.